हे फैमली वेलकम बैक तो मैं चानल शिल्पा फैशन हाउज में उमीद करती हूँ आप सभी स्वस्त और मस्त होंगे आज मैं आपके लिए मिंत्रा से बहुत ही प्रिटी प्रिटी कुर्ता सैट लेक्या हूँ विथ डुपट्टा तो जल्दी से वीडियो के स्टार्ट करते है आपका ज्यादा समय ना लेते हुए जो मेरी फॉर्स्ट कुर्ती है मैंने अनोग ब्रैंड से मंगाई है और बहुत ही अफुटिबल प्राइज में बहुत ही प्रिटी है आप खुद देखिए यह कुछ मैंने पिंक कलर जो होता है उस कलर की मंगाई है और यह अनोग ब्रै यह में मिल रहा है हमको इसमें मैंने अक्चुली में वैसे तो मोस्ली में L साइज मंगाती बट मैंने M साइज को मंगाया मीडियम साइज मंगाया है जो मुझे पॉफेक्ट था मतलब बहुत अच्छी फिटिंग आरी थी थोड़ा सा लूज बीता और अच्छा लग रहा थ इसमें से थी बटन में से हमको एक ही फंक्शनल है बाकी दो हमारे ओपन नहीं होंगे और हमको वुड़न बटन टाइप से दिये जो बहुत ही अच्छी लग रहे है पूरा ही कुरता है स्ट्रेट कुरता मेरी हाइट 5-4 है तो मुझे काल फ्रेंट से हलका से नीचे था जो हृएट कलर के आपको पेजोगर दिखरे हैं पूरहीं परेंटक riches और इसका कंबिनेशन मुझे बहुत अच्छा लगा का दोनों साइड मको साइड 1 हो रही है इस टाइब से दोनों साइड से साइड से बोवाइड बैक साइड से उसके यह तैप से बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही सौफ्ट वाला कॉटन ब्लाइंड मैटेरियल है जब मैंने इसको विदाउट लाइनिंगी मैंने इसको विए करता क्योंकि भी बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है मैंने ट्राइउन हॉल में कोई भी लाइनिंग नहीं डा एक्जेक्ट प्राइज में आपको स्क्रीन पर शो कर दूंगे बट यह बहुत ही अफ़रिबल प्राइज में ट्रायन हॉल देखना आप ना भूले अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट कुर्ता की साइट उसके साइट बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब मैं चैनल एंड पीज प्लीज प्लीज सपोर्ट मैं चैनल एंड एंड थैंक यह सो मच मेरे वीडियो के इतना प्यार देने के लिए अपड़ते हम नेक्स्ट कुर्ती के साइट मैंने लिबास ब्रेंट से मंगाया है एक्चली में मुझे ना कुछ सॉस सिंपल सोबर मैंने चैरी रेड करका मंगाया है कुर्ता इसमें भी ना पाच्छे कलर थे बट मैंने इस कलर को पिक करा हलका सा चैरी रेड महरून टाइप से बट यह चैरी रेडी एग्जेक्ट चटक वाला रैड नहीं है तो इसकी बात करें तो फुल-on cotton blend material में मिल रही कॉटन ब्लाइड के सब्सक्राइब कॉर्टा कॉर्टा सैथ हमें बहुत जादा ही comfortable होते हर सीजन में तो मैंने कॉटन ब्लाइड में इसको मंगाया है इसमें को 3-4 स्लीज आरी इस टाइप से स्लीज में हमको बहुत ही अच्छा स्मार्ट लुक के उनने हलका सफोल्ड करके हमको इस टाइप के ना प्लिट्स बना के दिये तीन जब बहुत ही स्मार्ट लोग दे रही है फ्रंट साइट से ना हमको इसमें मैटरिन ने करा रहा है और एक चीज बताना भूल गई इसमें मैडियम साइप परचेश किया मैं मिंत्र में जितने भी कुर्ता कुर्ता सैट मिझा अच्छा रहता तो मीडियम साइप पर एक मिल रही है और पूरा ही फ्रंट साइट से आपको दिख रहा है यह बहुत यह अची प्लेट्स की उन्हों हमको डिटईलिंग कर दिये बहुत ह पुरा है मेरी काल फ्लेंट उप्राइट हम्को स्टैपकी बट्न उनोंने बना नहीं बना लय एक तीन फॉक्टना ऑगा लगा सकते लिए अर्षञ लिए लुटस ताइपक कर दिये झाट ह के लिए जिसको लुक लगा सकते हैं को लगाना एक बट चैन्म कर देख साथी लिए हो यह स्टाइब से और बैक साइड से कुछ ऐस टाइब का है वैक साइड से कुछ ऐस ट्राइप पूरा ही प्लेइन रड़ कि और यह बिलकूल भी ऐन्जी नहीं है क्योंकि इसका बहुत तिक वाला cotton fabric के मैंने ट्राइवन होल में कोई भी लाइनिंग नहीं डाल रखी थी में कमफुटिबली इसको वेयर कर रखी इसको आप डैनिम के साथ लेगें प्लाज किसी के साथ भी डालेंगे बहुत ही मस्त लगेगा और ना बहुत ही अफ़रिबल प्राइज में और इसकी क्वालेट प्रिफ सकते हैं इसमें में मीडियम साज को पकर रहा है मैंँ डबल एकसल तक size अविलीबल ए जो मैंने लास्ट जो कुरतियास बताई अगर आप कुछ बिक साइज में चाहते तो इसमें अविलेबल ए अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट कुर्त की साइड उसके सब्ढ़नेश कर रखी तिर गोटा जो आज मेंने a बहुत ही प्रेटी कुर्ति कर रखी एकक्षूली में पूरा सूट सर्ट है इसमें कुर्ता डुपट्टा और बौटम विर यह बत मैंने कुर्ती अक्यों दीक्रिश्ट कर रकी अच्छा सोट सैट peux your बहुत प्यारा है यह मैंने गोश्री के ब्रेंट से मंगाया है और फोन सैट co2 पर्चस करें जो बहुत ही मसत रिंगे आफटर वौश भी तो इसकी बात करें तो इसमें आ मैंनेMichi ब्लू कलर का पिक करा है आध you मैंने साइस कोपी करा है बाकी जो दो पैने बताए थे लास्ट उसमें मेडियम था इसमें एल साइस को पिक करा है यह मुझे पॉफेक्ट आ रहा था इसमें आपको राउंड नेक प्रोवाइट हो रहा है और इसके फैवरिक की बात करें तो फॉल-on करें आरहा हमारी योग प्रोषण को साथ में थी बटन्स लगा के दिए यह मैटल के बटने जिनमेन टब टैमंड लगाके दिया भाट-चे नेस चाइनिंग अच्छा-का-सा नीचे था दोनों साइट beide साइड आर्स आप सैटराे साइप से और साइड स्लीट पे नहामें स्टैप की सिल्वर कलर की जिगजग की बलीज लगा के दिए जो बहुत ही अच्छी लग रही है एक्चुली में यह डाक ने भी ब्लू कलर है जैसा मैंने केटलोक में देखा तब ऐसा ही रिसी बुगा है और ना इस पेस इल्वर कलर का काम कि जो बहुत जादा ही उभर के आ रहा है आप खुद देखिए बैक साइड से बात करें तो बैक साइड से पूरा ही प्लेन है और बहुत ही अच्छा फैवरिक है इसमें कोई भी लाइनिंग डालने की जर्रत नहीं है ट्राइन हॉल में मैंने कोई भी लाइनिंग नहीं डाली है दोनों साइड से लास्टेटेड है बहुत अच्छा फैवरिक इसका इसके फैवरिक की बात करें तो यह भी कॉटन ब्लैंड माटेरियल में मिल रहा है इसकी लैंद पॉफेक्ट थी मेरी हाइट 5-4 है तो बहुत ही नीचे तक पॉफेक्ट ली आ रहा था और नीचे से हम मुझे कोई भी प्रॉब्लम नी जारी थी उठके देखा बैठके कोई भी दिकार बल्कि लूजी था कोई और हैल्दी भी पहनेंगे तो वह आराम से माली जिए थाइस आपकी हल्दी है तो आपको कमफिटेबली वेर कर सकते हैं इसके जुपट्टे की बात करें तो डुप सिल्वर कलर की लेस की हमको डिटेलिंग करके दिए एक प्लेन लगा के दिए सिल्वर गोटापटी और जिगजग वाली लगा के दिए आप खुद देखी कितना प्रीटी लग रहा है यह डुपट्टा आप इसको अधर कुर्ता साइट के साथ भी डालेंगे तो हो रही है और इसकी लेंद्ध परफेक्ट है मलब परफेक्ट लेंद्ध कर टुपट्टा है बिलकुल भी मिस्टेक नहीं ओवर ओल सूटी बहुत अच्छा है आप लेंगे नहीं तो फॉल-on सैटस्वाइड होंगे तो मैं आपको रिकमेंट करना चाहती हूं और इसका भी अच्छा मेंटरा से बहुत प्यारा सा हॉल आइए होप आपको अच्छा हॉल बहुत पसंद आयो अगर वीडियो बहुत पसंद आयो तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले और प्लीज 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 कॉमेंट शिक्ष्चन में जरूर बताइएगा कि आज का haul आपको कैसा लगा है I hope आप सभी स्वस्त और मस्त रहें, बाई बाई टेक क्यार